एक बार क्या होता है एक बार पाबलो पिकासो जी का एक सेमिनार हो रहा होता है बहुत बड़ा और उस सेमिनार के बाद एक औरत उनके पास आती है और औरत बोलती है कि सर मैं बहुत गरीब हूँ मेरे घर के हालत बहुत खराब है मेरे लिए कुछ हपदान कीजी पाबलो पिक लैना आपके लिए वो रख थोड़ी सी हःरान होती है उस चीज को देखकर लेकिन जाब वो उसको लेकि मार्केट में जाती है और मार्केट में जब उस पयंटिंग की कीमत जब उस कागज की कीमत लाखो क्रोड़ों रुपे होती है तो वो है रखाती है कि यह कैसे किया उन् फिर जब कुछ समय के बाद उनका एक और सेमिनार कहें पर हो रहा होता तो उसके बाद जब वो उनसे मिलती है तो बोलती है मुझे पहचाना सर तो उन्हों ने बोला जी नहीं आपको उन बोला आपने एक बार मैं आपसे मिली थी और मैंने आपसे कुछ हेल्प मांगी थी भी ये करना चाथती हूँ पाबलो जी ने विनमर भासा में बिलकुल शांद सभाओं में एक ही जवाब दिया ये की ये 30 सेकंड की पैंटिंग करने के लिए बहन मुझे 30 साल लगी है मैंने 30 साल महनत करी है तब जाके मैं ये 30 सेकंड की पैंटिंग बना पाया हूँ और वो जो 30 साल की महनत है वो आज मेरे काम आ रही है कि जो महनत मैंने उस टेम करी थी 30 साल आज वो मैं 30 सेकंड में वो काम कर लेता हूँ तो दोस्तो जिन्दगी में हमें कभी भी हार नहीं मानने चाहिए हम जितनी महनत कर रहे हैं जितना हार वर्क कर रहे हैं जितना स्मार्ट वर्क कर रहे हैं अपने बिजनस को लेके अपने काम को लेके अपनी नोकरी को लेके अपने परिवार को लेके किसी भी चीज के लिए अगर हम काम कर रहे हैं महनत कर रहे हैं उसके अंदर एक साल दो साल तीन साल चार साल लग रहा है तो हमें हार नहीं माननी है क्योंकि वो जो महनत हम कर रहे हैं पांस साल दस साल हमें किसी बिजनस को खड़ा करने में लगेगा वो बिजनस हमें पांस साल के बाद दस साल के बाद उतना कमा के देगा उतना कमा के देगा कि जो हमने दस साल की महनत करी है वो हमें दस दिन में मिलेगा तो महनत करते रहिए विश्वास बनाए रखिए और हमेशा खुश रहिए स्वस्त रहिए